नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
सीपी राधाकृष्णन बने Jharkhand के नए राज्यपाल, रमेश बैस को महाराष्ट्र की जिम्मेदारी। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने Jharkhand सहित तेरह राज्यों के राज्यपाल को बदल दिया है। सीपी राधाकृष्णन को Jharkhand का नया राज्यपाल बनाया गया है। वहीं Jharkhand के पूर्व राज्यपाल रमेश बैस को महाराष्ट्र की जिम्मेदारी सौंपी गई। बता दें, 6 जुलाई 2021 को रमेश बैस ने Jharkhand के राज्यपाल का पदभार ग्रहण किया था। अब उन्हें महाराष्ट्र का राज्यपाल नियुक्त किया गया। Jharkhand के पूर्व राज्यपाल रमेश बैस छत्तीसगढ़ की रायपुर लोकसभा सीट से सांसद थे। रमेश बैस ने छत्तीसगढ़ राज्य से लगातार सात बार जीत दर्ज की है। वे छत्तीसगढ़ के लोकप्रिय नेताओं में से एक हैं। वहीं नए राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन तमिलनाडु के वरिष्ठ भाजपा नेता हैं। वे तमिलनाडु भाजपा के पार्टी अध्यक्ष भी रह चुके हैं। सीपी राधाकृष्णन का जन्म उन्नीस सौ सत्तावन में हुआ है। राजनीतिक सफर की बात करें तो सीपी राधाकृष्णन दक्षिण से भाजपा के सबसे वरिष्ठ नेताओं में शुमार हैं। Jharkhand की राजधानी Ranchi समेत कम से कम तीन जिलों के तापमान में बड़ी गिरावट दर्ज की गई है। मौसम विभाग के मुताबिक रविवार को इन तीन जिलों का तापमान 3.3 डिग्री सेल्सियस से 4.2 डिग्री सेल्सियस तक गिर गया। बता दें, सोमवार को तापमान में और गिरावट दर्ज की जाएगी। हालांकि इस दौरान न्यूनतम तापमान में वृद्धि हुई है। रविवार को शाम साढ़े पाँच बजे तक का जो आंकड़ा मौसम विभाग ने दिया है, उसमें बताया गया है कि Ranchi, जमशेदपुर और डाल्टनगंज के अधिकतम तापमान में 3.7 डिग्री, 3.3 डिग्री और 4.2 डिग्री की गिरावट दर्ज की गई। डाल्टनगंज के अधिकतम तापमान में सबसे ज़्यादा गिरावट आई है। इसके बावजूद यहां का अधिकतम तापमान 31 डिग्री सेल्सियस बना हुआ है, जो सामान्य से 2.8 डिग्री अधिक है। गोल्ड मेडल जीतकर लौटी Jharkhand महिला हॉकी टीम का Ranchi में भव्य स्वागत। खेलो इंडिया यूथ गेम्स में स्वर्ण पदक जीतकर वापस लौटने पर Jharkhand की महिला हॉकी टीम का Ranchi रेलवे स्टेशन पर भव्य स्वागत किया गया। ग्वालियर में आयोजित हॉकी मैच में Jharkhand की बालिका हॉकी टीम ने फाइनल में मध्य प्रदेश को पेनल्टी शूटआउट में चार तीन से हराकर गोल्ड मेडल पर कब्जा किया था। बता दें, भारत सरकार खेल मंत्रालय द्वारा देश में खेल को बढ़ावा देने के लिए हर वर्ष खेलो इंडिया यूथ गेम्स का आयोजन किया जाता है। इस साल पांचवा खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2023 का आयोजन मध्य प्रदेश के विभिन्न शहरों में और हॉकी मैच का आयोजन ग्वालियर में किया गया था। इसके फाइनल मैच में हॉकी Jharkhand की महिला टीम ने मेजबान मध्य प्रदेश को टाई ब्रेकर के बाद सडन डेथ में चार तीन से हराया था। खेलो इंडिया यूथ गेम्स में हॉकी Jharkhand महिला टीम का यह लगातार पांचवा पदक है और पहला स्वर्ण पदक है। अपराधियों से मुठभेड़ में शहीद दोनों पुलिसकर्मियों को दी गई अंतिम सलामी। Jharkhand के देवघर नगर थाना क्षेत्र के श्यामगंज रोड में शनिवार की देर रात मछली व्यवसायी सुधाकर सुमन झा की सुरक्षा में लगे दो पुलिस जवान अपराधियों के साथ मुठभेड़ में शहीद हो गए। बता दें, शहीद जवान रवि कुमार मिश्रा अड़तीस वर्षीय साहेबगंज मुफस्सिल थाना क्षेत्र के नाढ़ी दियारा एवं संतोष यादव सैंतीस वर्षीय साहेबगंज के जीरवा बाड़ी थाना अंतर्गत सकरूगढ़ के रहने वाले थे।
दोनों जवानों को मछली व्यवसायी सुधाकर की सुरक्षा में एसपी के निर्देश पर ड्यूटी में लगाई गई थी। रवि मिश्रा शनिवार को ही घर से अंगरक्षक की ड्यूटी पर लौटे थे। घटना नगर थाना से 500 मीटर की दूरी पर हुई है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन युवाओं से स्थानीय नीति पर मांग रहे सलाह। जोहार, माननीय मुख्यमंत्री नियोजन नीति एवं नियुक्ति प्रक्रिया पर आपकी राय जानना चाहते हैं। इस विषय पर आपसे जल्द ही संपर्क किया जाएगा। मोबाइल पर इस संदेश के बाद मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के रिकॉर्डेड आवाज़ वाली कॉल आती है। बता दें, रिकॉर्डेड कॉल में वे सवाल करते हैं, हम हाई कोर्ट के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दें या जब तक उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान पर आधारित नियोजन नीति और पिछड़े वर्गों को सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण नीति के विषय को नौवीं अनुसूची में संरक्षण नहीं मिल जाता, तब तक के लिए 2016 से पहले की नियुक्ति नीति को बहाल करते हुए नियुक्ति प्रक्रिया को आगे बढ़ाएँ। क्या पूर्व की नियोजन नीति के आधार पर भी नियुक्ति प्रक्रिया शुरू की जाए? अपना उत्तर हाँ या नहीं में दे। बता दें, सरकार की यह अनूठी कवायद स्थानीयता नीति निर्धारण के लिए की जा रही है। शिक्षकों की गैर शैक्षणिक प्रतिनियुक्ति पर विभाग सख्त। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव के रवि कुमार ने सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों एवं जिला शिक्षा अधीक्षकों से स्पष्ट रूप से कहा है कि शिक्षकों की गैर शैक्षणिक कार्यों में प्रतिनियुक्ति करने पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने शिक्षकों को गैर शैक्षणिक कार्यों से मुक्त करने को लेकर नया आदेश जारी किया है। इसमें उन्होंने कहा है कि शिक्षकों को गैर शैक्षणिक कार्यों से मुक्त करने को लेकर समय समय पर विभाग की ओर से निर्देश जारी किए जाते हैं, उनका सख्ती से अनुपालन होना चाहिए। सचिव ने जारी आदेश में कहा है कि शिक्षा के गुणवत्ता, विकास एवं छात्र हित के दृष्टिकोण से शिक्षकों को गैर शैक्षणिक कार्य से मुक्त रखने के संबंध में पत्रों के माध्यम से आवश्यक दिशा निर्देश निर्गत है। Ranchi में गरजे tejshei yadav. आरजेडी नेता और बिहार के उप मुख्यमंत्री tejshei yadav ने रविवार को राजधानी Ranchi स्थित कार्यालय में मीडिया को संबोधित करते हुए कहा है कि राजद पूरी तरह से कोशिश कर रही है कि Jharkhand में आरएसएस और भाजपा को पनपने नहीं दिया जाएगा। इसके साथ ही उन्होंने उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान पर झामुमो के साथ होने की बात कही। अपनी बातों के समर्थन में tejshei yadav ने कहा है कि कैबिनेट के फैसले में राजद के मंत्री भी शामिल थे और इसलिए हम इससे खुद को अलग नहीं कर सकते। सरकार की प्राथमिकता आदिवासी है और हम इसके साथ हैं। कुछ अन्य मुद्दों पर उन्होंने चुनाव तक इंतजार करने की बात कही है और जोड़ा की घोषणा पत्र में तमाम मुद्दों पर राजद के विचार स्पष्ट होंगे। गढ़वा के केतार में नाबालिग की हत्या। गढ़वा के केतार क्षेत्र अंतर्गत बल्लीगढ़ पंचायत में रविवार के अहले सुबह मिर्ची के खेत में नाबालिग किशोरी की शव मिलने से इलाके में सनसनी फैल गई। मृतका की पहचान सुरेंद्र सिंह की बेटी के रूप में हुई है। बता दें, किशोरी की हत्या किसी धारदार हथियार से प्रहार कर की गई। घटना की सूचना मिलने के बाद भवनाथपुर अंचल के इंस्पेक्टर चंदन कुमार सिन्हा एवं थाना प्रभारी संतोष कुमार दल बदल के साथ मौके पर पहुँचे एवं शव का पंचनामा कर उसे पोस्टमार्टम के लिए गढ़वा भेज दिया। फिलहाल पुलिस इस मामले में एक युवक को हिरासत में लेकर पूछताछ कर रही है।
दीपक प्रकाश ने cm Hemant को लिखा पत्र, शराब बनाने वाली फैक्ट्री सिर दर्द। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को पत्र लिखकर पूर्वी सिंहभूम जिले के बहरागोड़ा अंचल के गोहला मुंडा गांव स्थित स्पिरिट तथा शराब बनाने वाली फैक्ट्री ग्लोबल स्पिरिट लिमिटेड द्वारा फैलाए जा रहे वायु प्रदूषण की तरफ ध्यान आकृष्ट कराया है। उन्होंने पत्र में उल्लेख किया है कि फैक्ट्री के चिमनी से निकलने वाली दुर्गंधित हवा से साठ गांवों के लोग प्रभावित हो रहे हैं। विद्यालयों में पढ़ाई करने वाले छात्र छात्राएं बीमार पड़ने लगे हैं। फैक्ट्री की डीप बोरिंग से भूगर्भीय जल निकलने के कारण गांवों में जल स्तर घटने लगा है। क्षेत्र में पेयजल की समस्या उत्पन्न होने लगी है। वायु प्रदूषण रोकने तथा डीप बोरिंग से कारखाने के उपयोग के लिए निकाले जा रहे पानी के विरोध में जनता आंदोलन कर रही है। सबसे अधिक विधेयकों को वापस लौटाने वाले राज्यपाल रमेश बैस। Jharkhand के वर्तमान राज्यपाल रमेश बैस सबसे अधिक विधेयकों को राज्य सरकार को वापस लौटाने के लिए चर्चित रहे। बैस ने राज्य सरकार द्वारा विधानसभा से पारित कराकर अनुमोदन के लिए भेजे गए विधेयकों का सूक्ष्म अध्ययन कर और कई मामलों में विधि विशेषज्ञों से परामर्श लेकर ही उन पर निर्णय लिया। इस क्रम में उन्होंने कई विधेयकों पर अपनी स्वीकृति प्रदान की, वहीं कई विधेयकों को वापस भी लौटाया। ताज़ा मामले में उन्होंने पिछले दिनों Jharkhand वित्त विधेयक 2022 को कुछ बिंदुओं पर विधि विभाग से परामर्श लेने के निर्देश के बाद अनुमोदन के लिए भेजने को कहा। इससे पहले वे इस विधेयक को दो बार लौटा चुके थे। पहली बार उन्होंने विधेयक के हिंदी एवं अंग्रेजी प्रारूप में भिन्नता होने वाली, वहीं दूसरी बार विधानसभा से दोबारा पारित नहीं कराए जाने पर लौटा चुके थे। बाबूलाल मरांडी ने Hemant सरकार पर बोला हमला। भाजपा विधायक दल के नेता और पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान आधारित स्थानीय और रोजगार नीति को लेकर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पर हमला बोला। उन्होंने कहा है कि मुख्यमंत्री खतियान आधारित नीति को लागू नहीं करना चाहते, वे सिर्फ राजनीति कर रहे हैं, दूसरे के कंधे पर रखकर बंदूक चला रहे हैं। अगर सही मायने में ईमानदार हैं तो जल्द से जल्द नीति को लागू करना चाहिए। बता दें, मरांडी ने रविवार को पलामू के भाजपा कार्यालय में मीडिया से बात करते हुए कहा है कि भाजपा खतियान आधारित नीति को विरोध नहीं करती। इस मुद्दे पर भाजपा का स्टैंड साफ है। झामुमो और मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन का स्टैंड समय समय पर बदलते रहा है। ताजिकिस्तान में फंसे Jharkhand के छत्तीस मजदूर सरकार से लगाई गुहार। गिरिडीह, बोकारो, हजारीबाग और धनबाद जिले के रहने वाले छत्तीस प्रवासी मजदूरों ने ताजिकिस्तान से इंटरनेट मीडिया के माध्यम से वतन वापसी की गुहार लगाई है। मजदूरों ने रविवार को मदद के लिए भारत सरकार और Jharkhand सरकार के नाम त्राहिमाम संदेश भेजा। सरकार से कहा गया है कि जिस कंपनी में ये मजदूर काम कर रहे थे उसने चार महीने से वेतन नहीं दिया है। पैसे के अभाव में मजदूर दाने दाने को मोहताज हैं। यह कोई पहला मामला नहीं है। बता दें, जब दलालों के चक्कर में पड़कर गरीब तबके के लोग विदेश में फंस जाते हैं। इससे पहले ताजिकिस्तान में ही चौवालीस मजदूरों के फंसने का मामला सामने आया था। मौजूदा मामले में सभी मजदूर पिछले चार महीने पहले विष्णुगढ़ के पंचम महतो के माध्यम से ट्रांसमिशन लाइन के लिए काम करने ताजिकिस्तान गए हुए थे।
अनुशासनहीनता मामले में चार नेताओं पर गिरी गाज। एक महीने से अधिक समय लेने के बाद आखिरकार कांग्रेस ने अनुशासनहीनता को लेकर चार नेताओं को पार्टी से छह साल के लिए निकाल दिया है। एक महीने पहले प्रदेश कांग्रेस अनुशासन समिति ने चार नेताओं को पार्टी विरोधी गतिविधि में दोषी मानकर इनके निष्कासन की अनुशंसा की थी। बता दें, Jharkhand प्रदेश कांग्रेस अनुशासन समिति की अनुशंसा पर फैसला लेते हुए रविवार को पीसीसी Jharkhand ने प्रदेश महासचिव आलोक दुबे, राजेश गुप्ता छोटू, प्रदेश सचिव साधु शरण गोप और प्रदेश डेलीगेट्स मेंबर्स लाल किशोर नाथ शाहदेव को छह वर्ष के लिए दल से निष्कासित कर दिया है। Ranchi में एक के सैंतालीस की गोली के साथ जॉर्ज बुश गिरफ्तार। Ranchi पुलिस ने दिल्ली के एक अपराधी जॉर्ज बुश को अरगोड़ा थाना इलाके से गिरफ्तार किया है। पुलिस ने उसके पास से ए के सैंतालीस की गोली और ड्रग्स बरामद किए हैं। बता दें, राजधानी Ranchi के अरगोड़ा इलाके से दिल्ली के एक युवक को ए के सैंतालीस के कारतूस और ब्लैक स्टोन ड्रग्स के साथ गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तार आशीष सैम्यूल जॉर्ज उर्फ जॉर्ज बुश दिल्ली के अशोक विहार का रहने वाला है। अरगोड़ा पुलिस जॉर्ज से पूछताछ कर रही है। आशंका है कि जॉर्ज किसी ऐसे बड़े आपराधिक नेटवर्क से जुड़ा हुआ है जो कारतूस और ड्रग्स की तस्करी करता है। जॉर्ज दिल्ली का शातिर अपराधी है। उसके ऊपर दिल्ली के विभिन्न थानों में साठ से अधिक मामले दर्ज हैं। Ranchi के एक दुकान में लगी भीषण आग। राजधानी Ranchi के नामकुम थाना क्षेत्र में एक कबाड़ी की दुकान में भीषण आग लग गई है। आग इतनी भयावह है कि दूर दूर तक काले धुएं के गुब्बारे दिखाई दे रहे हैं। मौके पर दमकल के वाहन पहुंचे और कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया गया। इस आग में पूरा कबाड़ी दुकान जलकर राख हो गया। इस आगलगी में कबाड़ी दुकान के आसपास के कुछ दुकानों को भी नुकसान पहुंचा है। मिली जानकारी के अनुसार नामकुम थाना क्षेत्र के रहने वाले मेराज आलम के कबाड़ी दुकान में रविवार के संग अचानक आग लग गई। अस्पताल से डिस्पैच हुए शिबू सोरेन। दिसोम गुरु शिबू सोरेन को अस्पताल से डिस्पैच कर दिया गया है। तीन दिन के इलाज के बाद डॉक्टर ने उन्हें घर ले जाने की इजाज़त दे दी है। शिबू सोरेन को दवाई लेने के साथ खाने पीने के कुछ चीज़ में परहेज करने के लिए भी कहा गया। बता दें, झामुमो सुप्रीमो शिबू सोरेन तीन दिनों के बाद अस्पताल से डिस्चार्ज हुए हैं। उनका इलाज कर रहे डॉक्टर अमित कुमार ने बताया है कि उन्हें जो भी समस्या थी उसको लेकर दवाई दे दी गई है। फिलहाल वे राहत महसूस कर रहे हैं। मालूम हो कि उन्हें सांस लेने में दिक्कत और नींद नहीं आने की समस्या आ रही थी, जिसके बाद उन्हें अस्पताल में भर्ती किया गया था। अनुबंधित नर्स और पैरामेडिकल कर्मियों का आमरण अनशन जारी। एनएचएम की अनुबंधित नर्स और पैरामेडिकल कर्मी अपनी सेवा नियमितीकरण की एक सूत्री मांग को लेकर 24 जनवरी से आमरण अनशन पर हैं। 16 जनवरी को मुख्यमंत्री आवास घेराव के बाद राजभवन के समक्ष धरने पर बैठे हैं।
रविवार को उनके आमरण अनशन का बीसवां दिन है। इस दौरान 18 आंदोलनकारी बीमार भी हो चुके हैं। शनिवार को भी एक नर्स की तबीयत ज़्यादा खराब होने के कारण उसे सदर अस्पताल में भर्ती कराया गया है। बता दें, राजभवन के समक्ष आमरण अनशन कर रही नर्स ममता कुमारी शनिवार को अचानक बेहोश हो गई। उसका बीपी फॉल करने के बाद बेहोशी की हालत में उन्हें आनन फानन में 108 एंबुलेंस से सदर अस्पताल पहुंचाया और इमरजेंसी में भर्ती कराया गया। देवघर में आधी रात क्यों हुई मुठभेड़, मंत्री बादल। बाबा नगरी देवघर में शनिवार देर रात हुई भीषण मुठभेड़ में पुलिस के दो जवान शहीद हो गए। उसके बाद रविवार को हेमंत सोरेन कैबिनेट के मंत्री बादल पत्रलेख पीड़ित के परिजनों से मिलने पहुंचे। कृषि एवं सहकारिता मंत्री बादल पत्रलेख ने कहा है कि यह स्तब्ध करने वाली घटना है, पीड़ादायी है, दोषियों को बख्शा नहीं जाएगा, पूरा तंत्र लगा दिया जाएगा दोषियों को सजा दिलाने में। हेमंत सोरेन सरकार के मंत्री बादल ने कहा है कि मुठभेड़ में जिन पुलिसकर्मियों की मौत हुई है, हम उनके परिवार की पीड़ा को समझ सकते हैं। हमारी संवेदना उनके परिजनों के साथ है। परिजनों की हर संभव मदद की जाएगी। घायलों को भी Jharkhand सरकार की ओर से पूरी मदद की जाएगी। दोषियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी। Ranchi में यातायात व्यवस्था में 136 पुलिसकर्मियों को किया गया तैनात। Jharkhand की राजधानी Ranchi में ट्रैफिक व्यवस्था को पूरी तरह से दुरुस्त करने के लिए अलग अलग जगहों पर तैनात पुलिसकर्मियों को विभिन्न थाना क्षेत्र में स्थित पोस्ट पर प्रतिनियुक्त किया गया। Ranchi के सीनियर एसपी कार्यालय ने यह जानकारी दी है। 12 फरवरी को इसका आदेश जारी किया गया है। आदेश में कहा गया है कि Ranchi यातायात में प्रतिनियुक्त पुलिस पदाधिकारी कर्मियों को सुगम यातायात व्यवस्था एवं यातायात नियमों के उल्लंघन की स्थिति में विधि सम्मत कार्रवाई करने के लिए अगले आदेश तक अलग अलग पोस्ट पर प्रतिनियुक्त किया जाता है। बता दें, आदेश में सभी पुलिसकर्मियों पदाधिकारियों के नाम और नौ प्रतिनियुक्त स्थल के बारे में भी बताया गया है। रामगढ़ उपचुनाव 10 लाख कैश जब्त। रामगढ़ विधानसभा उपचुनाव को लेकर भारत निर्वाचन आयोग द्वारा जारी दिशा निर्देशों के अनुसार जिला निर्वाचन पदाधिकारी सह उपायुक्त माधवी मिश्रा व पुलिस अधीक्षक पीयूष पांडे के निर्देश पर जिले में विभिन्न स्टैटिक सर्विलांस टीम व फ्लाइंग स्क्वाड टीम का गठन किया गया। जांच के क्रम में रविवार को वाहन से 10 लाख रुपए कैश जब्त किए गए। राशि थाने को सौंप दी गई है। कैश रिलीज कमेटी द्वारा आगे की कार्रवाई की जाएगी। धन्यवाद।